Patanjali के एडवर्टीजमेंट और विज्ञापन का बहुत बड़ा मुद्दा चला। अ, ऐसी क्या हो गई, what was the matter कि वो Supreme Court तक बाहर चला गया?
Supreme Court में मैंने जज साहब के सामने उन्होंने मेरे से पूछा कि क्या मैटर है, मैंने कहा जी जो एलोपैथी नहीं कर पाया हमने कर दिया, ये मैटर है।
अच्छा। हाँ। और, अ, वैसे Supreme Court ने जो प्रोडक्ट्स पे बैन वैन लगाए सर, उसका क्या है? अच्छा।
कोई बैन नहीं है। और कुछ लोगों को तो भगवा से, योग से, Ayurveda से, सनातन धर्म से इतना घृणा है, उनको ऐसा लगता है ये भगवे कपड़े वाला इतना आगे कैसे बढ़ गया, तो टांग खींचना चाहते हैं, क्या कर पाया हमारा। SWAMI RAMDEV का ऐसा है, अपना स्क्रिप्ट राइटर भी खुद ही है, डायरेक्टर भी खुद ही है, एक्टर भी खुद ही है, और <laughs> जो है प्रमोटर भी खुद ही है, सेल्समैन भी खुद ही है।
जी। <laughs> बहुत लोग चाहते हैं कि मैं योग की शुरुआत करूँ या मैं, मैं yoga करना चाहता हूँ और मैं कल से yoga शुरू करूँगा, कहाँ से करें?
कहाँ से करें? तो एक बार सुबह उठ के दौड़ लगाओ, फिर आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज स्टार्ट करो, बस तरीका, थोड़े पोस्चर्स, थोड़ा सूर्य नमस्कार, ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें शुरू करें।
अच्छा।
नेचर के साथ कनेक्ट करो अपने आप को। प्रकृति से दूर होगे विकृति आएँगी मेरे भाई सिद्धार्थ जी।
Welcome to another episode of Guwahati Connection. The YouTube thumbnail already gives away my guest, right? But what I'm so happy to announce that this is his first ever podcast. And for us to be doing this here in Guwahati, I think is a news that we must share with all of you. I'm here at the Patanjali Wellness in Mirza, <clears throat> and this huge sprawling space has a lot of activities to offer. But we had a one-on-one conversation with SWAMI RAMDEV himself. And let me tell you, you know, I prepared a lot of questions, some tedha, some sidha, some fun. But turns out, uh, the global icon that he is, he is known how to have a conversation around everyone. And we had a fun chat. अभी मैं ज़्यादा देर नहीं करते हुए, bringing to you on screen is the first ever podcast with SWAMI RAMDEV, and I will see you on the other end. If you have any questions that you think we may have missed, put them down on the comments, and maybe in the second ever podcast we'll be doing that with him also. Show में बहुत बहुत स्वागत, अ, स्वामी जी आपका।
आज पहली बार ये वाला माइक पहली बार मेरे सामने लगा।
<laughs> ऐसे एक छोटा सा सवाल था, मीडिया से आप कुछ साल, 3-4 साल, अ, हट के रहे थे, अ, कैसा गया वो समय? आपने क्या-क्या चीज़ों के बारे में सोचा, किस किस विचारधारा में आप?
देखिए, मैं दरअसल मीडिया में कभी जानबूझ के एक्टिव नहीं रहता था, लेकिन बीच में मैंने 2009 से लेके 2013 तक तो बहुत एग्रेसिवली मैंने देश में कैंपेन चलाया। योग, Ayurveda, स्वदेशी के साथ-साथ भ्रष्टाचार, काला धन, भ्रष्ट व्यवस्था से मुक्त भारत, जिसमें आर्थिक शुचिता हो, हमारी व्यवस्थाओं में न्याय हो, पारदर्शिता हो, फिर जो है मैं सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक सब वैश्विक जितने भी प्रश्न होते हैं उन सब पर अपना राय रखता था। कोरोना के समय से मैंने कोरोना के बारे में तो बात की, उसके बाद से मैंने पॉलिटिकल और बाकी सोशल, रिलीजियस बोलना बहुत कम कर दिया, क्योंकि आप देखते हैं रिलीजियस के नाम पर आपस में इतना लोग नफरत फैलाने का काम कर रहे हैं, तो उसमें बोल करके जो है जैसे कहते हैं ना अपने सिर पर मुसीबत मोल लेना है, ऐसे ही पॉलिटिक्स में भी थोड़ा सहिष्णुता आपस में कम हुआ है। तो मैं पॉलिटिकल इश्यूज पर भी ज़्यादा राय नहीं रखता कि भाई हाँ, सभी मैंने कई बार कहा है, पक्ष हो या विपक्ष हो, रूलिंग पार्टी हो अपोजिशन हो, सबका ये ध्यान होना चाहिए कि हमारा देश का एकता, अखंडता, संप्रभुता, लोगों का भला, ये हमारा लक्ष्य होना चाहिए।
नहीं नहीं, ठीक है, ठीक।
बाकी तो सिद्धार्थ भाई ये बड़े टेढ़े सवाल हैं।
नहीं नहीं, मैं टेढ़े सवाल नहीं पूछूंगा। आप एक ग्लोबल आइकॉन है स्वामी जी, आपके लिए तो आपके मन की विचारधारा आप कुछ सोच रखते होंगे, लेकिन आपके पीछे हमेशा एक पीआर मैनेजमेंट टीम भी रहती होगी। कभी आपको ऐसे लगता है अरे छोड़ दो मुझे, मेरी बातें करने दो?
देखो, मैं पीआर टीम सच में नहीं है।
अच्छा।
SWAMI RAMDEV का ऐसा है, अपना स्क्रिप्ट राइटर भी खुद ही है, डायरेक्टर भी खुद ही है, एक्टर भी खुद ही है, और <laughs> जो है प्रमोटर भी खुद ही है, सेल्समैन भी खुद ही है। <laughs> तो यहाँ ये सारी जो टर्मिनोलॉजी यूज होती है ना कि जो दुनिया में कुछ फेमस लोग होते हैं तो अपने पीछे एक पूरा तामझाम रखते हैं। आ, मेरे साथ ठीक है, इतने सोशल थ्रेट्स रहती हैं, पॉलिटिकल थ्रेट्स रहती हैं और इंटरनेशनल टारगेट पर भी मैं रहता हूँ, क्योंकि योग Ayurveda का स्वदेशी का मैं कहता हूँ मुझे देश को शिक्षा की गुलामी से, चिकित्सा की गुलामी, आर्थिक गुलामी, राजनीतिक वैचारिक गुलामी, सब प्रकार की गुलामी, ग्लानि, कुंठाओं से बाहर निकालना है। तो मेरे साथ आपको आश्चर्य होगा जो जेड सिक्योरिटी भी रहती है ना, वो भी मतलब लोगों को कभी भी आपने नहीं देखा होगा पिछले दस सालों में कि मेरी सिक्योरिटी ने किसी को परेशान किया हो। तो मैं मतलब एक बहुत ही डाउन टू अर्थ लाइफ जीता हूँ, कोई शोशेबाजी में नहीं रहता, नाटकबाजी में तो कतई नहीं।
जी जी बिल्कुल। आपका असम और Guwahati से ना, नाता काफ़ी पुराना है। वो नाता कैसे शुरुआत हुआ और आप इसके आगे इसको कहाँ ले जाना चाहते हैं?
हमारे एक असम के ही बोडो नाथ परंपरा के एक साधु हमारे साथ गुरुकुल कांगड़ी में वहाँ पढ़ते थे, तो वो हमको ले आए कि इधर बुखार बहुत होता था, ऐसे मैं बत्तीस तैंतीस साल पहले की बात कर रहा था, काला मलेरिया और भी ऐसे ही अलग अलग प्रकार की बीमारियाँ बहुत होती थी और उपचार बहुत कम था। तो हम गांव में कैंप लगाते थे। सबसे पहला हमने उदालगुड़ी, बंदरगुड़ी भूटान के बॉर्डर पर, उधर से शुरू किया, भैरव कुंड, हाँ, वहाँ से शुरू किया और फिर धीरे धीरे पूरे असम में हम लोग सेवा करते थे। अपने सिर पर दवाइयाँ ढोते थे, साइकिल पर ढोते थे, हमारे पास कोई साधन नहीं था। जो हम मेडिसिन लोगों से डोनेशन लेते थे उसकी मेडिसिन बना करके ले, ले करके आ जाते थे। तो आ, फिर यहाँ लोग बहुत प्यारे हैं। फिर हमको थोड़ा एक दो चीज़ें ख़राब लगा कि इधर कुछ गरीब लोगों को लोग लालच दे के धर्म परिवर्तन कराते हैं, कुछ थोड़ा डिस्पेंसरी चलाते हैं, कुछ थोड़ा एजुकेशन देते हैं, फिर लोगों का धर्म परिवर्तन कर देते हैं। ये ठीक नहीं है। तो इसलिए हम लोगों की सेवा करते थे और वो सेवा का हमको इतना फल मिला, इतना पुण्य मिला, इतना आशीर्वाद मिला कि आज योग का, Ayurveda का, स्वदेशी का, सनातन धर्म का इतना बड़ा सेवा करने में भगवान ने हमको सक्षम समर्थ बनाया। तो मैं इस धरती का माँ कामाख्या देवी से लेकर के हमारे गुरु शंकर देव माधव देवी जी का ये जो पुण्य धरा है, इस धरती का कृतज्ञ हूँ कि जहाँ से हमने अपनी यात्रा शुरू की, आज वो यात्रा पूरे जहान में पहुँच गई है।
आप Ayurveda के बहुत बड़े स्पोक्स पर्सन हैं, आप ग्लोबल फिगर उसी में माने जाते हैं yoga और Ayurveda को लेके।
अब मैं उसका फ्री फ्री का ब्रांड एम्बेसडर हूँ।
हाँ, <laughs> फ्री का ब्रांड एम्बेसडर। मगर उसमें अभी आप एलोपैथी भी है, होम्योपैथी भी है, मैं उसमें समझ एक बार हमारे दर्शकों को अगर बता सकते हैं कि कहाँ Ayurveda का जो जो हिस्ट्री है वो क्यों आज कोई भी अलग फॉर्म ऑफ मेडिसिन से आगे रहता है?
एलोपैथी का एडवर्स इफेक्ट बहुत ज़्यादा है। कुछ लाइफ सेविंग ड्रग्स हैं, कुछ सर्जरीज हैं। मैं कहता हूँ उसमें मेरा कोई विरोध नहीं है। जब लाइफ थ्रेटनिंग है तो you can take the life saving drugs, but we have also life saving drugs and we have surgery. तो आप सर्जरी और लाइफ सेविंग, बस ये दो चीज़ों की आड़ में लोगों को जहर खिलाते हैं, मैं उसके खिलाफ। इसलिए मैं कहता हूँ ये ड्रग माफिया, ये मेडिकल माफिया आपको मार देंगे जहर खिला खिला करके। आपके जिस्म में दस दस साल, बीस साल, तीस साल से, दशकों से आपको बीपी की, शुगर की, कोलेस्ट्रॉल की, ब्लड थिनर, एंटीबायोटिक्स, ये सब पेन किलर्स खिला खिला करके आपको गुलाम बना देते हैं। तो मैं उसके खिलाफ। बाकी लाइफ सेविंग ड्रग्स हैं, सर्जरीज हैं, वो जो अच्छी हैं वो अच्छी हैं। जहाँ तक एडवांस रिसर्च की बात है, research and evidence based medicine की बात है, वो हमारे पास भी है। फिर होम्योपैथी, वो भी बहुत बीमारियों में निरापद है, कोई कोई दिक्कत नहीं। होम्योपैथी का एक मैं प्रचारक हूँ उसका, तो उसका कोई क्रिटिसिज्म का प्रश्न ही नहीं है, उसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। रही बात यूनानी सिद्धा, ये भी बहुत अच्छी चीज़ें हैं। Ayurveda क्यों आगे है? एलोपैथी में बीमारियों का कंट्रोल है। हम liver, kidney, pancreas, type one diabetes, thyroid, asthma, arthritis, macular degeneration, brain का degeneration, Parkinson's, Alzheimer, dementia, epilepsy, ये सबको हमने अच्छा एमएनडी के भी फर्स्ट स्टेज के पेशेंट अच्छे किए मैंने। इनफर्टिलिटी, ओबिसिटी तो एक से दो किलो वजन रोज घटा देते थे। One K G weight you can reduce daily, we have this type of knowledge, experience and therapies. तो ये हमारी ऋषियों की बहुत बड़ी विरासत है। तो बस तीन मूलभूत अंतर है, वो कंट्रोल करते हैं, हम क्योर करते हैं। वो सिम्टम्स को ठीक करते हैं सिद्धार्थ भाई, हम सिस्टम को अच्छा करते हैं। और वो जहरीली दवाइयाँ देते हैं, हम Ayurveda का अमृत पिलाते हैं, कोई साइड इफेक्ट नहीं, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं। और अल्टीमेटली हम टारगेटेड मेडिसिन भी देते हैं कि जो बीपी, शुगर, थायराइड, अस्थमा, आर्थराइटिस के लिए, और हम इंटीग्रेटेड एक मेडिसिन देते हैं, इंटीग्रेटेड ट्रीटमेंट देते हैं कि पूरी इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं, उसके पूरी लाइफ को अच्छा करते हैं। तो मनुष्य कोई एक मशीन नहीं है और हम जड़ शरीर तो कतई नहीं है, हम एक चैतन्यपूर्ण सत्ता है। Through allopathic medications, through some chemicals, through some salts, hormones, through some synthetic medications आप पूरा कंप्लीट हेल्थ आप पा जाएंगे। ये एक भ्रांति, एक मिथ है, उससे हम लोगों को सिद्धार्थ बाहर निकालते
राइट। एक one question that I wanted to ask Swami ji इस बारे में है कि uh, ये जो असम का और ये जो आजरा में हमारा जी आपका uh, patanjali का चिकित्सालय है, इसका फ्यूचर में आप क्या आप देखते हैं? आप
हैं। Patanjali जो हमारा वेलनेस, ये, ये हरिद्वार के बाद बाहर हमारा सबसे बड़ा सेंटर है। This is the first biggest centre out of Haridwar. हाँ, दो सौ बेड की फैसिलिटी है। Liver failure, kidney failure, type one diabetes, BP, sugar, thyroid, asthma जो क्रोनिक डिजीज हैं।
मैं एक सॉरी इंटरप्ट करना चाहूँगा, जब तक आप हरिद्वार की बात करें, हरिद्वार सबसे बड़ा है, हरिद्वार में बहुत कुछ है, एजुकेशनल सेगमेंट है, उसमें स्कूलें है, रिसर्च सेंटर है। क्या असम का फ्यूचर भी वहाँ जा रहा है? वो भी ज़रूर अगर बताइएगा हम।
देखो, असम में हमने तीन काम तो बड़े किए। आज तक कोई businessman बता दो, कोई साधु बता दो, हाँ, कोई बोलो, कोई मीडिया हाउस बोलो, किसका बहुत बड़ा एस्टेब्लिशमेंट है असम में। तो हमारा हरिद्वार के बाद सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट तेजपुर में हुआ। हमारा हरिद्वार के बाद जो हमारा एजुकेशन एक्टिविटी, आज एक हज़ार से बच्चे ज़्यादा पढ़ रहे हैं, पाँच हज़ार की प्लानिंग हमारी यहाँ पर आचार्य कुलम जो हमारा बहुत ही, जिसमें मॉडर्न एजुकेशन भी है और हमारे एंसेंट विजडम नॉलेज भी है। फिर वेलनेस भी यहीं शुरू हो गया। तो हम उत्तरोत्तर स्लोली स्लोली आगे बढ़ते जा रहे हैं जो हमसे बन पाएगा। और देखिए, इसके पीछे ना कोई राजनीतिक महत्वाकांक्षा है, इसके पीछे ना किसी प्रकार का प, बस एक हमारा यहाँ की धरती से मिट्टी से प्रेम है।
और असम के लोग मुझको बहुत प्रेम करते हैं। यहाँ के असमिया, यहाँ के बंगाली लोग, यहाँ के नेपाली भाषा भाषी लोग को, यहाँ तो दस तरह की भाषाएं बोलते हैं, पूरा भारत बसता है असम में, हाँ। और सब लोग बहुत प्रीति करते हैं। तो सिद्धार्थ एक ही बात कहते हैं, जो हमसे बन पाएगा, Patanjali Yogpeeth, पूज्य आचार्य Balkrishna ji, myself SWAMI RAMDEV, हम आपकी जो भी अधिकतम सेवा बनेगी वो करेंगे। और ये ये जो सेंटर भी है ना Patanjali Wellness, इतना बड़ा सेंटर है, करोड़ों रुपए खर्च हुए हैं, लेकिन इतना अफोर्डेबल प्राइस में हम यहाँ ट्रीटमेंट दे रहे हैं, उतने में तो कोई यदि इतना पैसा इन्वेस्ट करके लोगों को रहने की व्यवस्था नहीं कर सकता। ढाई हज़ार रुपये में, तीन हज़ार रुपये में तो एक दिन के लिए हम लोग ढाई तीन हज़ार रुपये में सुबह से शाम तक दस थेरापी देते हैं एक आदमी को, उसका फूड देते हैं, उसका मेडिसिन का, उसका थेरापीज का खर्चा आता है। एक आदमी के ऊपर आप यदि इसको बहुत मतलब जो है balance sheet loss and profit के हिसाब से देखें तो कम से कम एक आदमी के ऊपर पाँच हज़ार रुपये प्लस का खर्चा आ जाता है। और उसके बावजूद हम इतना माइक्रो मैनेजमेंट करते हैं, जहाँ से सेविंग कर सकते उतनी सेविंग करके और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अफोर्डेबल ट्रीटमेंट कैसे दे सकें, ऐसा पूरा मैनेजमेंट।
देखते हैं आप पूरा फाइनेंस फाइनेंस खुद देखते हैं, ध्यान लगता है, या आपने टीम बैठा रखी है कि मैं योग करूंगा, तुम कंपनियां संभालो, बिजनेस संभालो?
वो तो रखने पड़ेंगे। एक लाख लोग काम करते हैं, हमारा रनिंग कॉस्ट है दो सौ करोड़ रुपए मंथली, ईयरली दो हज़ार चार सौ करोड़ रुपए, ढाई हज़ार करोड़ रुपए के लगभग हम लोग इस पर खर्चा करते हैं। इतना बड़ा तंत्र चलाते हैं। आज तक योग का, Ayurveda का, स्वदेशी का, सनातन धर्म का, सेवा का इतना बड़ा तंत्र किसी का है तो बोलो। लोग आलोचना करना बहुत अलग बात है, कुछ लोग उठ करके गाली दे देते हैं। मैंने कहा गाली क्यों दे रहे हो? बोले जी Patanjali गाय का घी खा रखा है, तो गाय का घी हमारा खाते हैं क्योंकि शुद्ध चाहिए, एनिमल फैट नहीं चाहिए। सरसों का तेल हमारा खाते हैं, आटा नमक हमारा खाते हैं, बालों में केश कांति, दांतों में दंत कांति हमारा लगाते हैं, और फिर हमको गाली भी देते हैं। देने दो।
एक एक टेढ़ा सवाल पूछ सकता हूँ?
अरे टेढ़े एक नहीं दस पूछो।
<laughs> Patanjali के एडवर्टीजमेंट और विज्ञापन का बहुत बड़ा मुद्दा चला, अ, ऐसी क्या हो गई, what was the matter कि वो Supreme Court तक बाहर चला गया?
Supreme Court में मैंने जज साहब के सामने उन्होंने मेरे से पूछा कि क्या मैटर है? मैंने कहा जी जो एलोपैथी नहीं कर पाया हमने कर दिया, ये मैटर है। तो ये ये ईर्ष्या है ना, ईर्ष्या है। हमने एक बार भी जिंदगी में किसी भी संदर्भ में झूठ नहीं बोला है। I am not talking about only health और एजुकेशन और ओनली रिलीजियस एस्पेक्ट। मैंने कोई झूठ बोला हो तो बताओ।
तो तो ये क्या है, पूरा एक मेडिकल माफिया है, पूरा एक लोबिंग है। और कुछ लोगों को तो भगवा से, योग से, Ayurveda से, सनातन धर्म से इतना घृणा है, उनको ऐसा लगता है ये भगवे कपड़े वाला इतना आगे कैसे बढ़ गया, तो टांग खींचना चाहते हैं। क्या कर पाया हमारा सिद्धार्थ, ये तो दुनिया में पंगेबाजी चलेगी।
और वैसे Supreme Court ने जो प्रोडक्ट्स पे बैन वैन लगाए सर, उसका क्या है?
कोई बैन नहीं है, कोई ये झूठी बातें हैं सब। इसलिए मैं इसे बोलता हूँ, चौदह दवाइयों पर बैन है, मधुनाशिनी, मधुग्रीट, बीपी ग्रीट, मुक्तावटी, सब कोई पर बैन नहीं है। ये अभी तक भी लोग झूठ फैला रहे हैं। अच्छा। अभी भी मैंने पिछले दिनों अखबार में विज्ञापन दिया कि Patanjali की किसी दवा पर कोई बैन नहीं है, हमने कोई झूठ नहीं बोला है, खाली एक कोर्ट मैटर हुआ है। अब क्या है, सब कुछ उल्टे पुल्टे कानून बने हुए हैं, एक drug and magic remedy act बना हुआ है, उसको भी चैलेंज करके हम हटवाएंगे। उल्टे कानून, एक लाख से ज़्यादा कानून तो खत्म कर दिए, कुछ बड़े कानून मैं खत्म करवाऊंगा।
एक अब एक मज़ेदार वाला सवाल पूछता हूँ जो आपके लोग हमेशा उठ के, आप भी हम कॉन्फ्रेंस पे बैठे थे तो किसी ने उठ के कहा स्वामी जी दिन की शुरुआत आपसे करते हैं, टीवी चैनल चलाते हैं,
डॉक्टर थी वो, एमबीबीएस एमडी डॉक्टर।
हाँ जी, तो वो जब उठ के देखते हैं, आप ऐसे लोगों को क्या बोलेंगे कि to have a good life, to have a life filled with wellness, two things you can do और four things you can do?
तीन चीज़ें करो, सुबह उठ करके आंवला, एलोवेरा आदि जड़ी बूटियों का जूस पियो, चाय कॉफ़ी और पता नहीं सुबह से ही कचरा डालना शुरू कर देते हैं शरीर में। शरीर कूड़ादान नहीं है, इसमें अच्छी अच्छी चीज़ें डालिए। एक चम्मच गाय का घी पियो, मैं सुबह सुबह गाय का घी पीता हूँ एक चम्मच। अब मेरे चेहरे की चमक देखो।
है है चमक तो बहुत है सर। <laughs>
एक बार खाना खाता हूँ दोपहर को, वो भी बीच बीच में, अभी तो मेरा उपवास चलेगा करीब पंद्रह दिन तक, नारियल के पानी पर। तो एक बार खाना खाओ दोपहर को बारह बजे, सुबह नाश्ते में फ्रूट्स या कुछ आप जूस पी सकते हो, अंकुरित ले सकते हो, पका हुआ नो नहीं। शाम को साग सब्जी भाजी दूध फल आदि ले सकते हो, वो भी आठ बजे से पहले पहले। चौदह से सोलह घंटा आपका पेट खाली रहना चाहिए। इंटरमीडिएट उपवास रोज करोगे, पूरा शरीर का हाइजीन मेंटेन रहेगा, no BP, no sugar, no thyroid, no cholesterol, no cancer, no any type of disease, no physical disease, कोई कचरा नहीं शरीर में भी, मन में भी, चित्त भी प्रसन्न रहेगा। तो ये और सबसे बड़ी बात है कर्मशील रहो। मैं कहता हूँ कर्म ही धर्म है। मैं पुरुषार्थ का पुजारी हूँ। मेरा शब्द होता है अखंड प्रचंड पुरुषार्थ, पुरुषार्थ की पराकाष्ठा, चरैवेति चरैवेति। और जिंदगी में आपने बोला नहीं उथाल पुथाल, ये तो सब चलता रहता है।
एक एक और आसान सा सवाल है आपके लिए, लेकिन आप
तो आप तो कठिन पूछने वाले थे, आसान पर आ गए।
नहीं नहीं नहीं, मैंने तो एक एक ही कठिन बताया ना, इसीलिए। तो ऐसा है कि अ, बहुत लोग चाहते हैं कि मैं योग की शुरुआत करूं या मैं मैं yoga करना चाहता हूं और मैं कल से yoga शुरू करूंगा, कहाँ से करें?
कहाँ से करें? एक तो सुबह उठ करके जो साठ सत्तर साल तक के उनको, अभी मैं क्योंकि साठ का होने वाला हूँ, my biological age only twenty five और थर्टी,
जी। अच्छा, otherwise by by age, by physical age sixty.
तो मैं अभी वरिष्ठ नागरिक हो गया हूँ।
<laughs>
तो एक बार सुबह उठ के दौड़ लगाओ, फिर आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज स्टार्ट करो, भस्त्रिका, कपालभाति, अनुलोम विलोम, ओम, थोड़े पोस्चर्स, थोड़ा सूर्य नमस्कार, ऐसी छोटी छोटी चीज़ें शुरू करें, थोड़ी थोड़ी जड़ी बूटियाँ लेनी शुरू करें, थोड़ा सुबह अनार खाया करें, पपीता सेब आदि खाया करें, आपके आस पड़ोस में हल्दी है, अदरक है, तुलसी है, नीम है, ये सब चीज़ें इनको खाना शुरू करें।
अच्छा,
तो थोड़ा नेचर के साथ कनेक्ट करो अपने आप को। प्रकृति से दूर होगे विकृति आएंगी मेरे भाई सिद्धार्थ जी।
आजकल के कंपेटिटिव एनवायरनमेंट तो थोड़ा सा तो मुश्किल तो होगा स्वामी जी।
देखो मुश्किल तो चारों तरफ पॉल्यूशन है, चारों तरफ रेडिएशन है, चारों तरफ जो है food mafia, drug mafia, medical mafia, political mafia, social mafia, कुछ मीडिया माफिया भी है। मीडिया में भी रे रामा रामा, और सोशल मीडिया में तो क्या झूठ और क्या सच, ऐसा घालमेल हो रखा है और लोग उसी में घुसे रहते हैं। चार चार आठ आठ घंटा यूथ अपना टाइम वेस्ट कर रहा है। थोड़ा समय मीडिया, देखो मीडिया है आपको अपडेट रखने के लिए, तो आपके पास में आप हर जगह एक बैलेंस बना के चलिए, है ना। और दूसरे आपको खिलौनों की तरह इस्तेमाल ना कर सके। उपभोक्ता नहीं बनो, कंज्यूमर नहीं बनो, क्रिएटर बनो। और हमने ये करके दिखाया है। तो आदमी को हौसला होना चाहिए। ज़्यादातर लोग एवरेज लाइफ जीते हैं और किसी न किसी चीज़ के कंज्यूमर बन के रह जाते हैं।
बिल्कुल।
क्रिएटर बने, इनोवेटर बने।
क्रि-, क्रिएटर लेके एक सवाल आ गया, लेकिन मेरा प्लान नहीं था मगर आ गया।
ले लो।
सोशल मीडिया में जो कंटेंट करते हैं उन्हें भी क्रिएटर्स ही बोलते हैं।
<laughs>
आप एक सोशल मीडिया, एक ग्लोबल इन्फ्लुएंसर हैं जिन्होंने, अ, इन्फ्लुएंसिंग शुरू किया था सोशल मीडिया से पहले। इसके, इसके दो सवाल है सर, इसके दो सवाल है स्वामी जी। एक, अ, क्या आप खुद सोशल मीडिया करते हैं, देखते हैं कभी उठ के नींद से या?
नहीं, नींद से उठ के नहीं देखता मैं। देखो जो है, मैं फेसबुक पर हूँ, इंस्टाग्राम पर हूँ, ट्विटर पर हूँ, यूट्यूब पर हूँ और करोड़ों फॉलोवर्स है मेरे।
हम्म,
मेरे खुद के अकाउंट से ढाई करोड़ करीब लोग जुड़े, ठीक है। और मेरे वीडियोज़ करीब सात सौ आठ सौ करोड़ बार देखे गए हैं, सात सौ आठ सौ करोड़ व्यूज़ है मेरे। तो इतना ह्यूज व्यूज़ है, लेकिन मैं इसके चक्कर में नहीं पड़ता।
हाँ, किसने लाइक किया, किसने डिसलाइक किया, कौन गाली दे रहा है। ट्विटर के ऊपर, फेसबुक के ऊपर मैं देखता ही नहीं नीचे कमेंट क्या करते, कमेंट करने वालों को देखते तो यहाँ पहुँचते हम आप, हाँ अपना काम सही करो। <laughs> तो ये ये जो आजकल ये भी एक बीमारी हो गई है लोगों को, सोशल मीडिया का एडिक एडिक्शन, और उसके ऊपर व्यूज अच्छे ना आए, लोग गलत गलत कमेंट करना शुरू कर दें तो लोग जो है रोने लगते हैं, दत्त तरह की, ये कोई काम है। <laughs> तो ये सब बेकार की बातें। हाँ, अपनी बात देखो, जितना होगा प्रचार उतना होगा विस्तार, लेकिन प्रचार के नाम पर हम अपनी मर्यादा, अपनी मूल्य, अपनी विरासत उसको ना छोड़ें। कुछ वैल्यूज रहनी चाहिए, कुछ प्रिंसिपल्स रहने चाहिए। SWAMI RAMDEV ने अपने प्रिंसिपल से एक बार भी लाइफ में कंप्रोमाइज नहीं किया और नहीं करूंगा, ये मेरा कमिटमेंट है।
स्वामी जी, वैसे खाना पीना कैसा है, आपको क्या पसंद है?
पीने का मतलब दूसरा तो है ही नहीं।
आप आप इंटरमिटेंट फास्टिंग करते हैं, मगर ऐसा क्या है जो खाना पसंद करते होंगे कि?
मैं सुबह मैं घी पसंद करता हूँ, तो मैंने घी अब खाने में बंद कर दिया, सुबह सुबह पीना शुरू कर दिया। घी सुबह सुबह पी लो, अपने आप डाइजेस्ट हो जाता है और फिर वो कोलेस्ट्रॉल, फैट कुछ भी बढ़ने का खतरा नहीं रहता। मेरे को सबसे ज़्यादा पसंद है फ्रूट्स और वेजिटेबल्स, मैं ज़्यादा से ज़्यादा वो लेता हूँ। गेहूँ चावल कभी कभी खाता हूँ और बहुत कम खाता हूँ। मेरे चेले मेरे साथ में रहने वाले शायद मेरे से डेढ़ दो गुना खा जाते होंगे। वैसे मतलब मेरे सन्यासी शिष्य तो बड़े संयम है, लेकिन मेरे आस पड़ोस में बहुत लोग रहते हैं, तो मेरे पास लोग जितने भी गिफ्ट लेके आते हैं, खाने पीने की चीज़ें रहते हैं, वो खा पी करके मस्त रहते हैं।
और एक एक थोड़ा सा फिर इसी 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 मैटर पे एक उटपटांग सवाल, जिम के बारे में क्या ख्याल रखते हैं आप? जिम और कसरत करने के लिए आप तीन बार दो बार जिम जाओ, एक्सरसाइज करो।
ज़रा देखो मेरी बॉडी चेक करो कैसी लग रही है।
<laughs>
हाँ। इधर आके दे चेक।
नहीं नहीं मंजूर है, मैं देख मैं, मैं आके देख लेता हूँ ना।
हाँ
And no fat percentage with
अरे इधर चमड़ी खींच के दे।
कोशिश तो हम भी करते हैं, पतला वाला चमड़ा रखने का कोशिश तो हम भी करते हैं।
नहीं तुम अच्छे हो, देखो आप तो अभी एक बहुत अच्छे युवा हो, वैसे मतलब बोलना नहीं चाहिए, आप तो अभी हमारे बच्चे की उम्र के हो। यदि मतलब मैं तो सन्यासी हूँ, मेरा ब्याह हो गया होता तो आप जैसे मेरे बच्चे हो गए होते, लेकिन मैं तुम्हारे साथ दौड़ सकता हूँ और तुम मेरे से आगे नहीं निकल सकते।
आप बोलेंगे तो हम पुशअप्स कर सकते हैं।
और पुशअप में भी एक साथ मैं हंड्रेड करता हूँ।
<laughs> बाप रे बाप सर, तो मैं तो मैं मैं तो फिर मैं हंड्रेड नहीं कर रहा कमिट।
तो आप ट्वेंटी फाइव करके फिर आप सेकंड दो, दो तीन आप उसके राउंड करोगे। तो मैं आपको जिम अच्छी बात है, लेकिन जिम के साथ योग प्राणायाम जरूर करें, दौड़ना अच्छी बात, सारी फिजिकल एक्टिविटी अच्छी है, लेकिन ज़्यादा जिम जो बहुत ज़्यादा बॉडी को अलग अलग प्रकार से टोले शोले मतलब एक अलग प्रकार की शेप लाने के लिए ना, मतलब वो एक तरह से पागलपन है।
फिर बाद में वो लोग बड़ा दुख पाते हैं। पूरे वर्ल्ड के जो जिम करने वाले, सारे टॉप जिम करने वालों की हिस्ट्री देख लो, साठ सत्तर अस्सी साल में मर जाते हैं और तड़प तड़प के मरते हैं। इसलिए अति सर्वत्र वर्जयेत, ये समझ में आ रहा है? तो सीधा सा सूत्र है, अति सर्वत्र वर्जयेत। तो ज़्यादा जिम ठीक नहीं है, ज़्यादा योग भी ठीक नहीं है। कुछ सुबह से शाम तक ये, ये अरे ये सब चीज़ें हमारे सपोर्टिव चीज़ें हैं। Gym is not life, gym for life.
Yes. Gym for life, but gym is not life. And a lot of young people are now getting heart attacks. You are aware, you know, in the gym or outside also. Uh, someone has also
There is not uh, reason is not gym. There is a called junk food. There is reason is vaccine and double dose of vaccine and synthetic medications, stress and instability in life. ये जो चीज़ें हैं ना, एक तो कभी भी किसी से झूठा प्यार ना करना, ना किसी को झूठे आश्वासन देना। लोग प्यार के चक्कर में मरते हैं। दिल है कि मानता नहीं है, दिल मांगे मोर, फालतू की बकवासबाजी सीख रखी है लोगों ने। तो आदमी को ना किसी का दिल तोड़ना चाहिए, ना किसी को छोड़ना चाहिए और ना इन, इन चक्करों में नहीं पड़ना चाहिए। आदमी को भरोसे की ज़िंदगी जीनी चाहिए। ये जो बहुत ज़्यादा सरफेस पर लाइफ को जीते हैं ना, जीवन अनंत है, अनादिकाल से चला आ रहा है और अनंत काल तक चलने वाला है। इस जीवन को गहराई से जीना चाहिए। आज लोग एक के साथ अपना प्यार नहीं निभा पाते। मैं करोड़ों लोगों के साथ अपना प्यार निभाता हूँ और बहुत खुश रहता हूँ। तो लोग योग करें, ज़्यादा ज़्यादा आर्टिफिशियल चीज़ों से, सिंथेटिक फूड से, सिंथेटिक मेडिसिन से, सिंथेटिक लव,
synthetic love. <laughs>
ये बड़ा जहरीला प्यार है, पॉइजनस लव, इनसे दूर रहे, अपने काम पर फोकस करें तो आप बहुत अच्छे रहेंगे, कोई हार्ट अटैक पटैक नहीं होगा। तो अपने आप को थोड़ा मजबूत बनाएं, स्वावलंबी आत्मनिर्भर बनाएं।
अभी मैं आखिरी सवाल, आज हम आपके वेलनेस सेंटर में हैं। इस वेलनेस सेंटर सेंटर में जब कोई आएगा, um, वो कोई धारणा लेके आएगा, he should come with some expectation कि you know.
हम उसकी 99% धारणा पूरी करेंगे, उसको आरोग्य की दृष्टि से, फिजिकली, मेंटली, इमोशनली।
अच्छा
इसलिए हमारे संन्यासी, थेरापिस्ट, डॉक्टर सब बहुत अच्छे, मैंने अच्छे अच्छे बच्चे ढूंढ के लगाए। उसमें कुछ बच्चे असम के भी हैं जो असमिया, बांग्ला आदि, आदि बोल सकते हैं, वो भी बच्चे हैं। हिंदी इंग्लिश में कोई लैंग्वेज की बाउंड्री, और बहुत प्यार से हम परिवार की तरह उनको रखेंगे। और वैसे एक सवाल मैं आपसे भी पूछ लेता हूँ, तुम अच्छे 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 स्मार्ट लड़के हो, तुम अभी ये मीडिया ही करोगे कि कुछ और भी करोगे?
आप बताइए। <laughs> नहीं नहीं स्वामी जी आप बताइए क्या।
तुम बहुत इंटेलिजेंट लड़के हो, तो मीडिया तो करना ही करना, हाँ, और पार्ट टाइम में कुछ जॉब भी कर लेना।
हाँ जी।
और तुम तो ऐसे हो, तुम तो एक्टिंग भी करो तो <laughs> तो ए, अच्छा, मतलब आ, देखो इंटेलिजेंस का लेवल हमारे भीतर प्रबुद्धता का लेवल अच्छा होना चाहिए। बाकी मीडिया के साथ साथ कुछ आप बिजनेस भी कर सकते हो। मैं इसलिए कह रहा हूँ, मैं एंटरप्रेन्योरशिप खड़ी करना चाहता हूँ कि लोग, और मीडिया में भी बहुत बड़ा कर सकते हो। तो आप किसी भी चीज़ का कोई अंतहीन है यात्रा। तो मैं मीडिया में ऐसे लोगों को जानता हूँ जिन्होंने सैकड़ों नहीं हज़ारों करोड़ के साम्राज्य खड़े किए हैं। तो मीडिया भी एक बिजनेस है, बिजनेस में भी मीडिया काम आता है, पॉलिटिक्स में भी मीडिया काम आता है। कुछ लोग मीडिया करते करते पत्रकार होते होते वाजपेयी जी जैसे प्रधानमंत्री तक हो गए साहब। तो आपके सामने अपॉर्चुनिटी बहुत है, लेकिन आप सिद्धार्थ बहुत अच्छे पत्रकार लगे मुझे। आ, इसलिए नहीं कि आपने मेरे से कोई टेढ़े मेढ़े सवाल नहीं पूछे, मैंने तो आपने एक पूछा तो मैंने कहा दस पूछो, मेरे को उससे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन लाइफ इज़ लिमिटलेस, सो चरई बेती चरई बेती, खूब आगे बढ़ो आप, मेरी बहुत शुभकामनाएं।
ठीक है सर, आपका समय के लिए Swami ji I am very very grateful, thank you so much for your time.
Thank you. आज पहली बार ये वाला माइक पहली बार मेरे सामने लगा, तो बढ़िया सा सेटअप आप लेके आए, उसके लिए भी thank you for GPlus.
अरे तो फिर तो आ, जैसा कि आपने सबने सुना, आ, स्वामी जी ने अपना बहुत ही कीमती वक्त हमें दिया, and for all those of you who stuck to the end of the episode, I am very grateful. I hope you have enjoyed this conversation as much as I did. He has a very busy schedule, so we kept it a little short. And until next time, uh, please make sure that you subscribe to our YouTube channel, and I'll see you next time.